नमस्कार दोस्तों, रोज की तरह मैं डाक्टर विवेक सिंग, आज फिर एक नई होंपैथिक दवा जिसका नाम वैसे तो आप सभी को पता है, लेकिन उसके चमतकारी गुणों के बिशे में आज हम विस्तार से बात करेंगे। आज का यह वीडियो सभी के लिए उपयोगी होने वाला है, वीडियो अंतक जरूर देखें। यह होंपैथिक दवा मस्तिस पर किस तरह काम करती है और उसके लच्छन क्या हैं, जिनके आधार पर आप यह दवा ले सकते हैं या फिर रोगी को यह दवा दे सकते हैं। दोस्तों यह दवा किसी भी उम्र और वर्ग के लिए अतधिक लाफकारी सिध्ध होती है। दोस्तों सबसे पहले हम इसके लच्छनों को जानते हैं। इसका सबसे पहला लच्छन है या दास कमजोर होना या या दास को बढ़ाना चाहते हैं, तो इसमें बहुत ही यह लाफकारी दवा है। जैसे पढ़ने में मन नहीं लग रहा हो, कोई भी बिसे तेर से समझ में आ रहा हो, कोई बात तेर से समझ पा रहे हैं या या दास कमचोर हो गया है, उसमें बहुत ही उपयोगी दवा है। कोई भी बात को जल्दी भूल जा रहे हैं तो उसमें भी या बहुत ही उपयोगी दवा है। या आप परसान हो जा रहे हैं किसी भी नड़े लेने में और नड़े नहीं ले पा रहे हैं उसमें यह बहुत ही उपयोगी दवा है। किसी भी से को लेकर आप में बहुत संसे बना रहता है तो उसमें बहुत ही उपयोगी दवा है। दोस्तों इस दवा का परियोग बच्चों के लिए भी अत्यंत लावकारी है। आपके बचे का बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लगता है पढ़ने में बहुत कमजोर है या फिर बच्चा थोड़ी देर के लिए भी संती से पढ़ने नहीं बैठता है। इधा उधा ध्यान बठकता रहता है, उसका ध्यान एकाग्र नहीं हो पारा है, ऐसे लच्छणों में बहुत ही योगी एदवा है, जिसका नाम है बोकापा मार्डरी जिसे ब्रामी नाम से भी जाना जाता है, बोकापा मार्डरी इसका सांटिफिक नाम है और ब्रामी इसका का कामा नाम है या किसी भी हों पैतिक दवा खाने पर आसानी से मिल जाएगा यदि दोज की बात करें तो बड़े लोगों को 20-20 पून दिन में तीन बार लेना है बच्चों को 10-10 पून दिन में तीन बार लेना है दोस्तो इसी के साथ आपसे बोलना चाहूंगा यदि यह वीडियो आपको परसंद आया इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करना तो बिलकुल न भूलें जिससे मेरा कोई भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए दोस्तों खुश रहिए स्वस्त रहिए नमस्तों